अलो फ्रेंड्स जैसा कि हम लोग इंटर्डिवेट थी ओनलाइन व्यासर्स में आज सबसे पहले यह तोपिक डिसकस करने वाले हैं उस तोपिक का नाम है हेलो एलकेल तथा हेलो एरिंग तथा हेलो एरिंग होते गया है हम लोग यहां से शुरू बात करते हैं जैसा कि वोट पर एक डेपीशन लिखी हुई है एलिफेटिक तथा एरोमेटिक हाइड्रो बार्दन के हेलो व्योत्पन को हम हेलो एलकेल अथ्वा हेलो एरिंग करते हुए अब यहां बात हम थोड़ा सा सब्झेगे एलिफेटिक और एरोमेटिक के बारे में आप अल्रेडी डिसकस कर चुकिए एलिफेटिक कंपाउंड्स क्या होते हैं यह हम अल्रेडी डिसकस कर चुकिए एलिफेटिक के अंदर काथ हम लोगा ने सीखना था एलकेल, एलकेल, एलकाल सबसे पहले हम बाहत करते हैं एलकेल, आप लोगों को जैसा की बता है कि इस एलकेल है उस एलकेल का जो जनल फाम्मुला होता है वो होता है cn h2n plus 2 इसका एक एक एक्जाम्पल देखें तो हम n की value अगर 1 रखेंगे then we got cn h4, इसको बोल में मेखें अब जैसे के हम इन सीखा एलिफेटिक का है दो भ्योगपन हैलो means halogen, और halogen से मतला बोलता है chlorine, bromine, iodine, chlorine यह सब्सक्राइब, यह सब्सक्राइब होता है जिनको हम जनल के में x इंगे अब हुरों को ने करना क्याना कि h को हटा करके x लगाना it means c h3 और 1 h हटा करके हमने c l लगा दिया इसका नाम हो गया chloromethane इसकी तरह से हटा करके बिया लगाने के c s3 बिया बन लगाने के और फिर इसका नाम होता bromo methane सेवी चीज़ अगर हम nql 2 लगते तो हम लोगों को मिलेगा c2 h6 इसका अगर वे structure बनाते है तो इसके बनेगा c s3 single bond c s2 अब हम लोगों और इसमें से h अटा करके halogen लगाना है सब्सक्राइब हमने h अटा करके iod लगा दिया तो इसका नाम भुजाएगा iodo और ये दो कालबर में तो उसको बोलेंगे athene तो इस तरह से हमने देखा कि lkणों के halogen व्यूत्पन है उसको हम लोग बोलते हैं halo lk ऐसा नहीं है कि alipatic के अंटरग केवल lkण ही आते हैं इसमें हम lk और lkण को भी रख सकते हैं अगर हम n की व्यूत्पू रखके तो हम लोगों को में लेका C2H4 अगर हम इसका structure अनाते हैं तो हम लोगों को में लेका CH2 double bond CH2 अगर हम इसमें से एक एशेटा करके halogen लगाते suppose हमने CL लगा लिया तो ये भी halo derivative ये भी halo viewpoint है alipatic hydrocarbon alkyne भी होते हैं halo hydrocarbon basically हम लोगों को halo alkyne की बारे में जाता तर discuss करना है halo alkyne halo alkyne जो है उसमें हम benzene ring से related बात करने वाले हैं benzene ring है formula आपको पता है C6S6 होता है इसमें 6 carbon है और किसी एक edge को हटा करके हम इसमें halogen को लगाते है halogen का मतलब chlorine, bromine, iodine कुछ भी हो सकता है तो यह जो compound बनेगा halo alkyne और difference क्या है halo alkyne में alkyne की बात हो रही है हम यहाँ alkyne के बारे जिसकस नहीं करें हमाना alkyne portion अभी फिलहाल नहीं हम बचलत है halo alkyne में halo alkyne में क्या difference है difference यह saturated hydrocarbon है यह संत्रप्थ hydrocarbon है और इस पर जो hybridization है वो है spb और यहाँ पर जो halo alkyne लगा हुआ है वो double bond zh है इसलिए यह जो carbon है जिस पर halo alkyne उसका hybridization होता है spb यह major difference है यह halo alkyne में और halo alkyne अब बात कर लेते हैं जो halo alkyne सोते हैं उनके वर्णी halo alkyne के अगर हम वर्णी कर दी बात है तो halo alkyne के वर्णी कर दी बात है हम लोग सबसे पहले देख दोते हैं mono halo alkyne mono halo alkyne इसी तरह से die halo alkyne halo alkyne इसी तरह से tribe halo alkyne और उसकी बाद फिर poly halo alkyne भी हुटो बिया सकते हैं mono halo alkyne के अंतरा प्रकरम देखें हम example mid-end से start कर देखें इसमें एक कारवान है इसका फॉबला है CH port और अगर हमें CH port फॉबले से बात करें तो अगर हम इसमें इसमें एक halogen रूप हटा पर देखें एक CL लगा देखें हम लोगों को मिलेगा CS3CL इसको बोलते हैं chloromethate यह mono-halo-alkanes का example है CH2CL इसमें 2 halogen group लगा दिये हमने तो यह di-halo-alkanes का example है इसका नाम है di-chloromethate और tri-chloromethate पहन अगर हम आग करें तो CHCl3 इसमें 3-3 halogen group लगा दिये हैं इसका नाम है tri-chloromethate और यह हमारा tri-halo-alkanes है इसका एक general formula है chloro-alkanes जिसको हमारे डिस्कस करने है तो overall जो हम लोगों का main topic है वो है halo-alkanes halo-alkanes इसमें हमने जो समख किया जो हम लोगों ने चीज़ सीखी उसमें कीबल main part क्या है सीखने के लिए जो aliphatic aliphatic hydrocarbons का मताब अब आपको पता है न alkane, alkin और alkyne इसमें से एक H हटा करके हमें halogen group attach करना है तो जो aliphatic hydrocarbon का halo derivative बनेगा उसको हम किस category में रखेंगे halo-alkane की category में रखेंगे बिसकलि एक हम alkin लेते हैं तो और अगर arrow में टेके इस benzene को benzene में जो H presence है इसको हम हटा करके halo group attach करते हैं तो जो बनेगा उसको क्या बोलते है halo aliens अगर एक halo group लगा हुआ है halo alkin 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 झाल, झाल, झाल